Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम shoulder to waist dart blouse बनाएंगे। इसे हम बोट नेक पर बनाएंगे और पफ स्लीव्स के साथ बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो हमने ये साड़ी के साथ वाला Blouse लिया है और लाइनिंग हमने ली है वन मीटर, ठीक है। तो अब इसकी जो कटिंग है वो हम पहले पेपर पर करेंगे। तो पेपर को हमें पहले फोल्ड कर लेना है और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है पेपर को स्ट्रेट करने के लिए। इसके बाद हमें जो हमारा Blouse है उसकी टोटल लेंथ रखनी है। तो टोटल लेंथ हम 14 इंच की रख रहे हैं और 1.5 इंच इसमें हमें मार्जिन ऐड करना है। तो हम मार्किंग करेंगे 15.5 इंच पर। यहाँ से लाइन को ड्रॉ किया। अब हमें यहाँ पे शोल्डर की मार्किंग करनी है। तो शोल्डर हमारा जितना है उसका हमें हाफ ले लेना है। तो शोल्डर है हमारा 14, उसका हाफ लेंगे हम तो 7 इंच आएगा। और आर्म होल भी हमें 7 इंच ले लेना है क्योंकि हम ये 36 साइज़ का बना रहे हैं। अगर आप 34 साइज़ का बनाते तो आप 6.5 इंच ले सकते हैं। तो हाफ हाफ इंच आपको कम करते जाना है अगर आप छोटा साइज़ बना रहे हैं तो। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। 36 का फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच और 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। सेम इसी तरीके से वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। वेस्ट है हमारी 29, उसका फोर्थ पार्ट लिया है 7.25 इंच, 3 इंच टक्स के लिए लिया है और 2 इंच मार्जिन के लिए। टक्स की जो विड्थ है वो आप 2.5 इंच भी ले सकते हैं। 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई दी है और दोनों लाइन को हमने ड्रॉ कर दिया है। अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे टक्स पॉइंट के लिए। तो वो मार्किंग करनी है हमको 10.5 इंच पर। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। अब यहाँ से 3.5 इंच लिया तो यहाँ से 3 इंच लेना है और विड्थ हमने इसकी 3 इंच रखी थी तो 3 इंच पे मार्किंग की और इन लाइन को हमें ड्रॉ कर देना है मार्किंग को मिलाते हुए। तो हमने यहाँ पर ये मार्किंग कर दी है। यहाँ से ये 5 इंच आ रहा है। यहाँ से हमें पहले एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है 1 इंच की और इस तरीके से शेप देना है। अब ये 5 इंच है तो दूसरी लाइन भी हमारी 5 इंच आनी चाहिए। एक्स्ट्रा थी उसको हमने लाइन को ड्रॉ कर दिया। अब हमें यहाँ पे नेक की विड्थ रखनी है। तो नेक की जो विड्थ है वो हम 4 इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हमने यहाँ पर 7 इंच रखी है। एक बॉक्स बनाना है और उसमें वी लीफ नेक ड्रॉ कर देना है।
तो हमने यहाँ पे नेक को ड्रॉ किया, यहाँ पर हमें टक्स लगानी है जिससे हमारा जो शेप होगा वो प्रॉपर आएगा। अभी यहाँ पर हमें जितना भी हमारा शोल्डर बचा हुआ है उसका हमें सेंटर लेना है, तो थ्री इंच है, उसका सेंटर लिया, आया वन पॉइंट फाइव इंच। तो वन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करते हुए इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर दिया है। अब इसे हम कट करेंगे। तो अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए नेक को कट कर लिया है। अब ये जो टक्स लगाए हैं वो भी हमें कट कर देना है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको कट कर दिया है। अब हमें मार्जिन ऐड करना है तो हाफ हाफ इंच का यहाँ पे मार्जिन ऐड करेंगे। दोनों साइड हमें हाफ हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है, ठीक है। इसकी कटिंग हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। तो सबसे पहले हमें बैक वाले पार्ट की मार्किंग कर लेनी है। अब यहाँ पर हमें टोटल लेंथ रखनी है फोर्टीन इंच और वन इंच ही इसमें प्लस करेंगे मार्जिन का, फिफ्टीन इंच लेना है। शोल्डर ले रहे हैं हम सेवन इंच और इसके जो आई हुक होंगे वो हम फ्रंट में ही रखेंगे, तो इसे हमें बैक वाले साइड से मार्किंग करनी है। आर्मोल रखना है सेवन इंच, लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है नाइन इंच और टू इंच मार्जिन के लिए। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है seven inch, two inch margin के लिए, वन इंच बैक टक्स के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये बैक पार्ट की मार्किंग हो गई। हाफ इंच हम शोल्डर को डाउन करेंगे और जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसमें भी हमें शोल्डर को डाउन कर देना है। तो हमने इसको कट कर लिया। अब यहाँ पर हमें एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है फैब्रिक को स्ट्रेट करने के लिए, और एक लाइन और ड्रॉ की हमने आई हुक की पट्टी के लिए। तो उसको इस तरीके से रखना है और पहले हमें इसकी एज इट इज़ मार्किंग कर लेनी है। यहाँ से हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है आई हुक की पट्टी के लिए। तो जैसा कि हमारा शेप आ रहा है ना पेपर का, वैसे ही हमको मार्क करना है। यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर लेंगे।
अब ये वाला जो पार्ट है उसकी भी हमें मार्किंग करनी है, तो इसमें भी हमें मार्जिन ऐड करना होगा। तो पहले एज इट इज़ मार्किंग करेंगे। यहाँ पर भी हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर देना है। इसको हमने कट कर लिया। अब इसे हम मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो ये हमारी बैक साइड वाली बॉर्डर है, तो यहाँ पर हमें बैक वाला पार्ट को कट कर देना है। तो फ्रंट वाला पार्ट जो है वो फ्रंट में क्लिप आएगी, आई हुक, तो हमें उसे ओपन साइड से कट कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से साइड वाला पार्ट भी कट करना है। अभी हमारी बॉर्डर है स्लीव्स की, तो स्लीव्स की बॉर्डर को हमें कट कर देना है। और जो स्लीव्स है वो हम पफ स्लीव्स बनाएंगे, तो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट हमने कट कर लिए। अब स्लीव्स का जो फैब्रिक है वो यहाँ पर ये है और इसको साइड का जो प्लेन फैब्रिक है उसको कट कर देना है। इसको हमने इस तरीके से फोल्ड किया। यहाँ पर जो टोटल लेंथ है वो हमको टेन इंच की रखनी है और जो नीचे का जो बेल्ट है वो हमें टू पॉइंट फाइव इंच का लगाना है। तो हम टेन इंच में से टू पॉइंट फाइव इंच माइनस करेंगे तो आएगा हमारा सेवन इंच, ठीक है। वन इंच प्लस कर देना है मार्जिन का, तो एट इंच पे मार्क करके इस तरीके से पीस कट कर लेना है। तो कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो stitching करने से पहले जो इसका नीचे वाला बेल्ट है स्लीव्स का वो कट कर लेना है। तो ये रखेंगे हम थ्री पॉइंट फाइव इंच का, क्योंकि टू पॉइंट फाइव इंच का हमें बेल्ट रेडी रखना है और वन इंच दोनों साइड हाफ हाफ इंच की एक्स्ट्रा ले लेना है। सेंटर से भी इसको कट करेंगे। विड्थ आपकी जो इसकी है वो आपका स्लीव्स राउंड और फोर इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो इसको हमने लाइनिंग फैब्रिक पर स्टिच किया। अब यहाँ पर हमें समोसा लेस लगानी है गोटे पत्ती वाली। तो यहाँ पर पहले हमें नेक पर इसको स्टिच कर लेना है। तो राइट साइड पर रखकर स्टिच करेंगे। इसको हमने स्टिच किया। सेम इसी तरीके से दूसरे नेक पर भी स्टिच करना है।
अब यहाँ पर मेन फैब्रिक जो है उसको राइट साइड पर रखना है और उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। तो जो हमने लेस लगाई थी उसके ऊपर जो स्टिच की थी सेम उसी के ऊपर स्टिच करना है हमको और साइड का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। कट लगा देना है और एक स्टिच लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट करेंगे। ये देखिए, तो दोनों नेक स्टिच कर लिए हैं। अब साइड वाला जो पार्ट है उसको हमें स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इस पर आयरन करेंगे तो प्रॉपर फिनिशिंग आ जाएगी। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड भी स्टिच कर ली है। अब हमें यहाँ पे हुक की पट्टी लगानी है तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच करना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। ऊपर के साइड से फोल्ड कर लेना है क्योंकि हमने ऊपर वाला जो नेक है वो कंप्लीट कर लिया है और अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है। अब हमें आई की पट्टी लगानी है तो इसको विड्थ में थ्री इंच रखा, एक साइड से हम इसको फोल्ड करेंगे और अभी हमें इसे राइट साइड पर रखना है। उसके ऊपर हम फैब जो हमारा Blouse है उसको रखेंगे और स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद हमें ऊपर का जो फैब्रिक है उसको फोल्ड कर देना है जितना भी एक्स्ट्रा है। साइड से एक बार और फोल्ड करके स्टिच कर देना है। तो आई की पट्टी कंप्लीट हो गई है। जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको हम कट करेंगे। तो दोनों जो हमारी लेंथ है उसको मेज़र कर लेना है नेक को, कोई भी पार्ट छोटा बड़ा हो रहा है तो कट करके बराबर करेंगे। अब नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे तो पट्टी की जो विड्थ है वो हमें टू इंच की रखनी है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे।
पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो हमारी पट्टी कंप्लीट हो गई है। दूसरा पार्ट भी सेम इसी तरीके से स्टिच कर लिया। तो फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। बैक पार्ट की नेक की विड्थ हम यहाँ पर रख रहे हैं 3.25 इंच। लेंथ हमने इसकी 3 इंच रखी है। बॉक्स बनाना है, राउंड शेप ड्रॉ करना है। अब नेक की जो टोटल लेंथ है वो हमें ले लेनी है यहाँ पर, तो वो हम रखेंगे 11 इंच की। अब जितना भी है यहाँ पर बचा हुआ है उसका सेंटर लेना है 4 इंच। यहाँ से विड्थ हम 3.5 इंच रखेंगे। यहाँ पर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और यहाँ से शेप दे देना है। कट करना है इसको। अब यहाँ पर हमें लेस लगानी है तो राइट साइड पर रख कर ही लेस लगा रहे हैं। और जहाँ पर भी कॉर्नर आएगा तो थोड़ा सा फोल्ड करते हुए इसको स्टिच करना है। तो देखिए हमने इस लेस को स्टिच कर लिया। अब जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको हम राइट साइड पर रखेंगे और जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक है उसको हमें रखना है मेन फैब्रिक के ऊपर रॉन्ग साइड पर, यानी कि जो लेस लगाई हमने वो अंदर के साइड पर होनी चाहिए। और फिर इसको पिन अप कर लेना है।
जहाँ पर हमने लेस के लिए स्टिच लगाई थी, सेम उसी के ऊपर हम स्टिच लगाएंगे। सेंटर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हमें कट करना है। कट लगा लगा देना है कॉर्नर पर। इसको इस तरह से पलट देना है। पलटने के बाद फिनिशिंग से हम साइड से स्टिच करेंगे। देखिए साइड से इस तरीके से स्टिच करना है। नेक को स्टिच कर दिया, अब साइड से पूरा स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है। ठीक है, तो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर दिया है। अब अपर जो नेक है उस पर भी हमें लेस लगानी है और सेम को लेस को वैसे ही स्टिच करेंगे जैसे कि सेम हमने फ्रंट वाले नेक को स्टिच किया था। तो क्रॉस में पट्टी कट कर हमने नेक पर लगा दी है और नीचे के साइड हमने 3.5 इंच की लेंथ लेकर बैक टक्स लगाए हैं। अब नीचे के साइड हम पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट पार्ट में लगाई थी। इसको स्टिच कर देना है। एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे।
तो बैक पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। और अभी हमें स्लीव्स को स्टिच करना है। तो स्लीव्स के जो फैब्रिक है उसमें हमने जॉइंट लगा लिया है। अब यहाँ पे पफ स्लीव्स बनाने हैं तो 5.5 इंच हमने ये मार्किंग कर दी। इतना हमें पफ स्लीव्स में एक्स्ट्रा लेना है। अगर आपके पास और ज़्यादा फैब्रिक हो तो आप और ज़्यादा ले सकते हैं। आर्मोल हमारा 9.5 इंच, तो 9.5 इंच पे मार्किंग की। पहले आपको फैब्रिक को स्ट्रेट कर लेना है। यहाँ पे हम मार्क करेंगे 4 इंच पर और स्लीव्स का शेप देना है। नीचे से भी स्ट्रेट करेंगे और इसको कट करेंगे। कट करने के बाद जो लाइन ड्रॉ की है वहाँ से 2 इंच साइड से लेकर कट लगाना है। तो यहाँ तक हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। यहाँ पर हमें छोटी-छोटी प्लेट्स डालनी है। तो देखिए अपर वाली जो प्लेट्स है वो हमने डायरेक्शन उसका हमने लेफ़्ट साइड में रखा था, लेकिन अब जो नीचे वाला डायरेक्शन है वो अपोजिट रखना है ऊपर वाली प्लेट्स के, ठीक है। तो अपोजिट साइड हमको इसे लगाना है। तो इस तरीके से हमने सेंटर पर ये प्लेट्स डाल दी हैं। अब हमारा जो बेल्ट है उसको कंप्लीट करेंगे। तो बेल्ट हमने इसको कट कर लिया। अब यहाँ पर इसको इस तरीके से रखना है और इसे स्टिच कर देना है। इस तरह से फोल्ड करके स्टिच करेंगे साइड से। अगर आपको बेल्ट के अकॉर्डिंग स्लीव्स ज़्यादा लग रही है तो आप उसमें एक दो प्लेट्स और डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने डाली है। और फिर आप यहाँ पर बेल्ट को स्टिच कर सकते हैं। साइड से एक स्टिच और करेंगे। तो स्लीव्स भी हमारी कंप्लीट हो गई है। बैक वाले पार्ट जो रखना है उस पर हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे और शोल्डर को स्टिच करेंगे। शोल्डर को स्टिच करने के बाद एक स्टिच हम बैक साइड पर लगाएंगे।
दूसरा शोल्डर भी सेम इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। अब सेंटर पर रखकर स्लीव्स को हम स्टिच करेंगे। दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से स्टिच करना है। तो स्लीव्स को हमने स्टिच कर दिया है। अब साइड से फिटिंग लगाएंगे तो दोनों पार्ट को बराबर रखकर साइड से स्टिच लगानी है और साइड का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। Blouse को रॉन्ग साइड पर रखकर साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। और अभी हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है। तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर नाइन इंच पर, वेस्ट का fourth part seven inch, sleeves round का हाफ लेना है, इलेवन का हाफ फाइव पॉइंट फाइव इंच और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगा देनी है। तो हमारा Blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.